जब किसी स्टूडेंट का एग्जाम पास आता है ना, तो सिर्फ तैयारी का प्रेशर नहीं होता, कई सारी ऐसी चेतावनियां, कई सारे ऐसे छोटे-छोटे नोटिस आते रहते हैं जिसकी वजह से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है। और एक्चुअली में एज बीइंग अ इंजीनियर उसको इतनी नॉलेज नहीं होती या उस, वो इतना परेशान हो जाता है कि चलो, जैसे एक नोटिफिकेशन आया सर अभी कि आधार आपका अनलॉक होना चाहिए या आपका नया पिक्चर उस पर, लेटेस्ट पिक्चर उस पर अपडेटेड होना चाहिए, ऐसे बहुत, या बायोमेट्रिक के बारे में एक अपडेट आया।
बिल्कुल।
तो पॉइंट ये आता है सर कि अब ये पॉइंट, ये आपकी जो कंफ्यूजन है माइंड में तो है, लेकिन स्टूडेंट ना अनअवेयर है इन चीज़ों से, या फिर मैं कहूँ बहुत सारे स्टूडेंट अभी पढ़ाई में इतना लगे हुए हैं कि वो सोचते हैं लास्ट में कर लूंगा, इसको कर लूंगा, लेकिन लास्ट में जाके या तो आप गलती कर देते हैं या फिर ऐसा भी हो जाता है कई बार कि उसको कर ही नहीं पाते और लास्ट में आप लोग भटकते रहते हैं, फिर ऑल्टरनेट ऑप्शंस आप लोग ढूंढ रहे होते हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
आज इस वीडियो में एक बहुत ही बड़ी समस्या को हम लोग दूर करेंगे, क्योंकि आपके ऊपर पढ़ाई की ऑलरेडी इतनी बड़ी जिम्मेदारी है, इन चीजों के लिए पूरी engineers wallah की टीम हमेशा आप लोगों के साथ रहती है।
और बिल्कुल सर, ये छोटी सी चीजें हैं सर आधार अनलॉक करने वाला, और ये छोटी सी गलती की वजह से ना अभी जो एलपी का एग्जाम हुआ ना, इसमें बहुत सारे बच्चे सेंटर के बाहर सर एग्जाम देने से वंचित रह गए और उनका सालों भर का मेहनत था, नहीं पता वो छह महीने से तैयारी कर रहे थे, साल भर से तैयारी कर रहे थे, दो साल से तैयारी कर रहे थे, और उस सिचुएशन में लगता है ना यार मतलब क्या, ऐसा क्या हो जाता ना, एक छोटी सी गलती मेरे से नहीं होता जिससे कि मैं ये साल भर का मेहनत एग्जीक्यूट कर पाता, एग्जाम में सिलेक्शन हो ना हो तो अलग बात है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो आज में हम लोग बात करने वाला है एक बिग अपडेट के बारे में, जो आधार लॉक और अनलॉक, ये जो दो सिचुएशन है ना, तो अगर आपका आधार लॉक है या आपका आधार अनलॉक है, इसको कैसे चेक करेंगे?
बिल्कुल।
बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होंगे, हो सकता है आप भी कंफ्यूज होगा, जरूर बताइएगा इस वीडियो कमेंट बॉक्स में आपके साथ भी क्या ये प्रॉब्लम है।
बिल्कुल। जी।
बिल्कुल घबराने की नीड नहीं है, engineers wallah की टीम आ चुकी है, one by one step by step सारी चीजें बताएंगे और सारी चीजें यहाँ पे रिजॉल्व करने वाले हैं।
हम्म। बिल्कुल।
चलिए सर तो फिर स्टार्ट करते हैं।
बिल्कुल सर, और एक चीज और बता देना चाहते हैं, देखो यहाँ पे ये हम लोग मोबाइल फोन की मदद से आप कैसे अपने आधार को अनलॉक कर सकते हैं या ये चेक कर सकते हैं कि आपका आधार लॉक्ड है या फिर अनलॉक्ड, ठीक है। और फोन से सिर्फ पांच मिनट मैक्स टू मैक्स लगेंगे इसके लिए, तो प्लीज आप लोग परेशान मत होइएगा अगर आपने अभी तक नहीं ये चेक किया कि मेरा आधार अनलॉक्ड है या अगर लॉक्ड है तो उसको कैसे अनलॉक कराए। प्लीज इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। Thank you.
चलिए सर स्टार्ट करते हैं फिर। देखो ये नोटिस आया था, आपने नोटिस तो देखा ही होगा ये नोटिस, और नोटिस में ना दो ऑप्शन है आपके पास, या तो आप मोबाइल से कर सकते हो या आप जाओगे जो इसका मेन सर्वर है, क्या मेन सर्वर है, UIDAI, यहाँ पे भी जाया कर सकते हो। तो हम मोबाइल फोन से ही कर देते हैं, सबके पास मोबाइल फोन होगा, मोबाइल फोन से कैसे स्टेप बाय स्टेप अनलॉक करेंगे इसको अपन देखते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर चले जाना है, सबके मोबाइल फोन में होगा गूगल प्ले स्टोर, जाओगे ना यहाँ पे एम आधार करके सर्च करना है, इस तरह का आपको मोबाइल का इंटरफेस दिखेगा, आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है और जैसे ही इंस्टॉल कर लोगे आपके मोबाइल फोन में क्लिक करोगे तो ये प्रोसेस आएगा। इस प्रोसेस में घबराने की जरूरत नहीं है, जस्ट आपको यहाँ पे स्किप पे क्लिक करना है। देखो ऐसे करोगे तो सारी चीजें बताएगा आपको, लेकिन आपको स्किप पे क्लिक करना है। स्किप करोगे ना तो ये आएगा, और ये आएगा तो यहाँ पे आपको कंसेंट करना, I consent, जब तक आप एग्री नहीं करोगे ये आपके अंदर की कोई चीजें नहीं जान सकता।
आई कंसेंट करोगे तो आएगा ये वाला interface, welcome to M Aadhaar to unified Aadhaar app. Yes, और इसमें लैंग्वेज सेलेक्ट करने का सबसे पहले ऑप्शन आएगा। लैंग्वेज में इस, इतने सारे लैंग्वेज है, अब जिस भाषा में कंफर्टेबल है अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लीजिएगा, हिंदी इंग्लिश जो भी भाषा है। और इसके बाद जैसे ही इंटर करोगे, डन करोगे, तो आपको मांगेगा आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। याद रखिएगा जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा वही यूज कीजिएगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर कीजिएगा और मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको जल्दी नहीं आएगा। देखो मोबाइल जब आप करोगे ना मोबाइल से तो परेशानी हो रही है। जैसे मैंने एक बार किया ना तो ये आया something went wrong, please try again later after some time. Yes, दो बार तीन बार ट्राई करना है। सर्वर चल रहा है थोड़ा सा बिजी, और बिजी रहता है ये हमेशा ही रहता है, तो घबराना नहीं है। एक, एक बार में दो बार में नहीं होगा, तीन बार चार बार ट्राई कर लेना, करोगे अपने आप। और इसके बाद आएगा मोबाइल फोन में ओटीपी। बता रहा हूं इसमें टाइम लगेगा तो बिल्कुल नहीं घबराइएगा, दो तीन बार टाइम मुझे भी लगा है। यस, तो ओटीपी आएगा, ओटीपी सबमिट कीजिएगा और जैसे ही ओटीपी डालिएगा यहाँ पे, ओटीपी के डालने के बाद सबमिट करना है, आपका आ जाएगा ये इंटरफेस और यही है मेन इंटरफेस। और जब ये इंटरफेस आएगा आप बच्चे परेशान, अब क्या करेंगे सर? तो देखो यहाँ पे आपको एक चीज दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा है आपको रजिस्टर माय आधार दिख रहा है आपको, इस पे क्लिक करना है। और जैसे ही इस पे क्लिक करोगे ना आप आ जाओगे यहाँ पे। ये जो चार डिजिट का पासवर्ड, आप सोचोगे सर ये पासवर्ड मेरे पास आएगा, जो <laughs> घबराने की नीड नहीं है, आपको जनरेट करना है तुरंत, ये सिक्योरिटी पर्पज से होता है। और जनरेट करने के बाद ना याद रखिएगा इसको, ये जो भी रखिएगा आप, मान लो कोई रखा सर सेवन फाइव फोर थ्री कुछ भी रखे हो ना, इसको लिख के रख लेना, हो सकता है फ्यूचर में काम आए ये, तो ये जनरेट करके रख लीजिएगा और ये, ये कर लीजिएगा जनरेट। इसके बाद आगे फर्दर प्रोसीड कीजिएगा तो ये आएगा इंटर आधार नंबर, आधार नंबर जो होगा अच्छे से देख करके डाल दीजिएगा यहाँ पे, यहाँ पे कैप्चा कोड जो होगा और रिक्वेस्ट ओटीपी कर दीजिएगा, आगे आ जाएगा, ये आ जाएगा माई रिक्वेस्ट में ये सारी चीजें। इसको थोड़ा स्क्रॉल कीजिएगा, जैसे ही स्क्रॉल करोगे ये ऑप्शन आएगा, देखो नीचे में देखना है आपको, yes Aadhaar update, book and appointment और बायोमेट्रिक लॉक, और नीचे में लिखा है आधार लॉक। अगर आपका आधार कार्ड लॉक होगा तो यहाँ पे इस तरह का चीजें दिखेगा, लेकिन ये क्या है, ये अनलॉक है सर। देखो यहाँ ताला नहीं लगा हुआ है, ये ताला नहीं लगा मतलब ये आधार अनलॉक है। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की नीड नहीं है, आप आराम से तैयारी कीजिए, एग्जाम में कोई परेशानी नहीं होगी एंट्री के टाइम में। जिस बच्चे का आधार यहाँ पे लॉक होगा तो कैसा दिखेगा, देखो लॉक होगा तो इस तरीके का दिखने वाला है, यस ऐसा दिखेगा। अब जिसको लॉक है उसको अनलॉक करना पड़ेगा, यस कैसे करेंगे अनलॉक, तो देखो अनलॉक करने का तरीका ये है, यहां जाओगे अनलॉक आधार, इस पे क्लिक करोगे ना तो ये आएगा अनलॉक आधार का ऑप्शन आएगा, ऐसे अनलॉक आधार। अनलॉक आधार करने का ऑप्शन जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको आप मांगेगा इंटर वर्चुअल आईडी, आपका फुल नेम यहाँ पे लिखा हुआ ऑलरेडी आएगा, पिन कोड लिखा हुआ ऑलरेडी आएगा, कैप्चा कोड आएगा यहाँ पे, उसको डालोगे। अब सर मेरे पास तो वर्चुअल आईडी आई नहीं, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, थोड़ा सा बैक जाना है। यहाँ पे गए थे ना अपने लोग, ये जो पैनल दिखा था यस, वहां पे जाओगे तो देखो जनरेट वर्चुअल आईडी पे क्लिक करोगे, ये थोड़ा बैक जाओगे, ये दिख रहा है यहाँ पे नीचे में देखो दिख रहा है, ऐसे ही दिख रहा है मोबाइल में, क्या जनरेट वर्चुअल आईडी पे जाओगे और इस पे क्लिक करोगे, जैसे ही इस पे क्लिक करोगे आपको सबसे ऊपर में दिखेगा ये यही है आपका क्या वर्चुअल आईडी है, ये आपका वर्चुअल आईडी है। यस, ध्यान रखिएगा, यहाँ से कॉपी करने का ऑप्शन आता है, सीधा कॉपी कर लीजिएगा, इसको प्रोसीड कीजिएगा। और प्रोसीड करने के बाद जैसे ही जाओगे ना, वर्चुअल आईडी यहाँ पे पुट करोगे, यहाँ पे वर्चुअल आईडी पुट करोगे, नेम दिख ही रहा है, पिन कोड दिख ही रहा है आपका, चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पे आप जो डालोगे सिक्योरिटी कोड और फर्दर आगे प्रोसीड करोगे, जैसे ही प्रोसीड करोगे, यहाँ पे प्रोसीड करोगे आप तो आ जाएगा ये ओटीपी, फिर से मांगेगा आपको, फिर से मोबाइल पे जाएगा ओटीपी, क्योंकि आप अपने आधार को अनलॉक कर रहे हो। और जैसे ही ओटीपी जाएगा, 6 डिजिट का ओटीपी डाल दीजिएगा और वेरीफाई कर लीजिएगा। और वेरीफाई करने के बाद इस तरह का आएगा, दिस आधार इज अनलॉक्ड। अब आपका आधार अनलॉक हो गया है। और अगर इसको चेक करना है आप, तो फिर से ये जो प्रोसेस है ना, जैसे मैं बताया हूं शुरुआत से, वैसे ही कीजिएगा। और कीजिएगा तो आपको ये दिखेगा, इस तरह से आधार अनलॉक दिखेगा आपको। बिल्कुल चेक कर सकते हैं, जितनी बार करोगे उतनी बार ओटीपी डालना पड़ेगा और ये सारे प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा और आपका आधार जो है ना बिल्कुल पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगा।
बिल्कुल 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 सर।
सर यही प्रोसेस था सर,
और देखो यहाँ पे सर ने कितना बढ़िया से बताया कि स्टेप नंबर वन है इंस्टॉल करिए, उसके बाद में अपने लैंग्वेज सेलेक्ट करिए, mobile number, registered mobile number enter करिए, जो ओटीपी आएगा उसको ओटीपी को आप लोग यहाँ पे एंटर करिए, आपके सामने इंटरफेस आएगा। अपने आधार को यहाँ पे रजिस्टर करिए। रजिस्टर करने के लिए आपको खुद से एक एक जनरेट करना पड़ेगा, पिन जनरेट करना पड़ेगा।
सिक्योरिटी कोड,
उसके बाद यहाँ पे फिर अपना आधार और जो आपने सिक्योरिटी नंबर डाला था और कैप्चा डाल के आप लोग आगे बढ़ जाएंगे। ये इंटरफेस होगा। इस इंटरफेस में आप ये भी कर सकते हैं, पहले अपनी वर्चुअल आईडी यहाँ पे निकाल लीजिए और या फिर वहां पे जाके भी आप लोग जैसे सर ने बताया, ठीक है।
हाँ,
उसके बाद नीचे आएंगे तो अगर ये अनलॉक है you are fit and fine, अगर लॉक्ड है तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, अनलॉक आधार पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे वर्चुअल आईडी जो आपने पहले ही जनरेट कर ली थी, यहाँ पे वापस बैक जाके भी जनरेट कर सकते हो। सारी डिटेल्स फिल करेंगे, फिर उसके बाद में आगे प्रोसीड करोगे, ओटीपी आएगा, वेरीफाई करोगे, बैक टू माय आधार, यहाँ पे क्योंकि लिखा आ चुका है आधार इज अनलॉक्ड। तो फाइनली आपकी समस्या हमने दूर कर दी है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा क्या आप लोगों को इससे मदद मिली है और आप लोगों का आधार आपने अनलॉक कर लिया है या नहीं कर लिया। थैंक यू सो मच, मिलेंगे एक और वीडियो के अंदर।
thank you so much.